आम को फलों का बादशाह कहा जाता है और इन दिनों हर तरफ आम ही का राज है। Bahawalpur में डेट एंड Mango फेस्टिवल का इनेकाद किया गया, जिसमें खजूर और आम की पचास से जायद इकसाम रखी गई। अतल लाशारी की रिपोर्ट।
आम को फलों का बादशाह कहा जाता है और इन दिनों हर तरफ आम ही का राज है। Bahawalpur में डेट एंड Mango फेस्टिवल का इनकाद किया गया, जिसमें खजूर और आम की 50 से जायद अकसाम रखी गई हैं। शहरियों की बड़ी तादाद ने डेट एंड Mango फेस्टिवल का रुख किया। आम की खूबसूरत अकसाम को देखकर शहरी दाद दिए बगैर न रह सके।
बहुत अच्छा लग रहा है हमें यहाँ पे आकर। ये इवेंट बहुत अच्छा है। फर्स्ट टाइम हमने कोई ऐसा इवेंट देखा है जिसमें Mango की इतनी ज़्यादा वैरायटीज़ हैं।
स्टॉल्स हैं वो बहुत बेस्ट हैं। पाकिस्तान में बहुत कुछ पैदा होता है, बहुत सारे आम और बहुत मुख्तलिफ़ किस्म के आम हैं।
फेस्टिवल में आए बच्चे भी आम और खजूर की मुख्तलिफ अकसाम देखकर महजूज होते रहे।
Bahawalpur के आम बहुत अच्छे हैं और यहाँ पर मशहूर भी बहुत है और यहाँ हम लोगों ने स्टॉल्स विज़िट किए हैं। यहाँ तरह तरह के अक़साम के आम हैं।
फेस्टिवल में चौसा, समर बहिश्त, अनवर रटोल और संगलासी समेत आमों की कई दीगर अकसाम रखी गई हैं। इसी तरह Bahawalpur में पैदा होने वाली खजूर की भी तीस से ज़ायद अकसाम इस फेस्टिवल का हिस्सा हैं। Bahawalpur का आम न सिर्फ खुशबू और जायके के हिसाब से दुनिया भर में मकबूल है, बल्कि मुल्की मईशत में भी अपना बेहतरीन किरदार अदा कर रहा है। कैमरामैन मोहम्मद अतीक के साथ अतर लाशारी, 24 न्यूज़, Bahawalpur.